Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
स्वागत है दोस्तों tricks ka adda में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे इतिहास के महत्वपूर्ण दस क्वेश्चन, लेकिन ये दस क्वेश्चन ही नहीं बल्कि इसके साथ व्याख्या के साथ आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। यानी प्रथम क्वेश्चन है जो दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला प्रथम अफगान शासक कौन था। इसका जो ऑप्शन है मुबारक शाह, मुहम्मद शाह, सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी। क्वेश्चन एक बार फिर से देखिए, दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला प्रथम अफगान शासक कौन था? तो कौन था? बहलोल लोदी। ऑप्शन क्या? डी। अब देखिए इसका इससे रिलेटेड और क्वेश्चन को देखते हैं, यानी इसका व्याख्या क्या हम लोग देखते हैं। तो देखिए, यानी दिल्ली की गद्दी पे बैठने वाला प्रथम अफगान शासक बहलोल लोदी था। दूसरा, लोदी वंश के संस्थापक बहलोल लोदी थे। समझे, लोदी वंश का जो शासनकाल चला कब से कब तक चला? चौदह सौ इक्यावन से लेकर के पंद्रह सौ छब्बीस तक चला। उसके बाद लोदी वंश की समाप्ति की अगर बात आएगी तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद, यानी पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ छब्बीस में, यानी पानीपत के प्रथम युद्ध के समाप्ति के बाद लोदी वंश की समाप्ति हुआ। फिर आता है दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाला आखिरी वंश कौन था? तो लोदी वंश ही था। क्वेश्चन आता है कि दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाला आखिरी वंश, तो लोदी वंश। उसके बाद देखिए लोदी वंश ने बहलोल सिक्के जारी किए थे, बहलोल लोदी बहलोल सिक्के जारी किए थे, समझे। आगरा शहर का अगर संस्थापक अगर चर्चा किया जाता है तो कौन किया था? सिकंदर लोदी किया था। कब किया? पंद्रह सौ चार में किया था। इसकी राजधानी इसको कब बनाया अपना? पंद्रह सौ छह में, समझे। तो दोस्तों अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों कि गांधी जी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किए? भारत में। यानी गांधी जी ने सर्वप्रथम भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किए? ऑप्शन है खेड़ा में, नोआखली में, अहमदाबाद में या चंपारण में। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा चंपारण होगा, ऑप्शन डी, समझे। अब इसका हम लोग व्याख्या को देखते हैं कि इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन क्या क्या है। तो दोस्तों गांधी जी ने सर्वप्रथम भारत में चंपारण में सत्याग्रह का प्रयोग किए थे। चंपारण कहाँ में है? बिहार में है, समझे। उसके बाद देखिए गांधी जी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग उन्नीस सौ सात में अफ्रीका में किए थे।
अगर चर्चा अगर सर्वप्रथम की बात आएगी, यानी सर्वप्रथम विश्व में कहाँ पे किए थे, तो उन्नीस सौ सात में किए थे। कहाँ में? तो दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी किए थे। अगर भारत में अगर प्रथम सत्याग्रह की अगर चर्चा आएगी तब चंपारण में किए थे जो बिहार में है, लेकिन विश्व में अगर चर्चा आ जाएगी तब उन्नीस सौ सात में किए थे जो अफ्रीका में किए थे, समझे। बिहार में अगर कहा जाएगा तो उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण सत्याग्रह, उन्नीस सौ सत्रह, समझे। अब अगला को देखिए, यानी महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे, ये राजनीतिक गुरु थे। अगर धार्मिक गुरु की अगर चर्चा किया जाएगा तो रामचंद्र होंगे, समझे। महात्मा गांधी को बिहार आने के लिए राजकुमार शुक्ला ने आमंत्रित किया था, समझे। महात्मा गांधी को बिहार आने के लिए किसने आमंत्रित किया था? राजकुमार शुक्ला ने। अगला है कि चंपारण सत्याग्रह में तीन कठिया प्रणाली का विरोध किया गया था। क्वेश्चन आता है कि तीन कठिया प्रणाली का संबंध, तीन कठिया प्रथा का संबंध किस चीज से है? तो चंपारण सत्याग्रह से जुड़ा हुआ है, समझे। यानी चंपारण सत्याग्रह तीन कठिया प्रणाली के विरोध में प्रारंभ किया गया था। इसमें नील की खेती की चर्चा की गई है। तीन कठिया प्रणाली यानी तीन कट्ठा खेती करने के लिए चर्चा किया गया था। इससे रिलेटेड एक पुस्तक है जो नील दर्पण है। नील दर्पण पुस्तक में इसकी व्याख्या मिलता है। तो दोस्त तो दोस्तों इस क्वेश्चन में से इतनी जानकारी आपको मिलता है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? Option A Agra, option B Delhi, option C Fatehpur Sikri, option D Sikandra. तो दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन डी होगा, सिकंदरा में है। अब इससे रिलेटेड और क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। तो दोस्तों अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? सिकंदरा में। फिर है कि दीन इलाही धर्म की शुरुआत किसने किया? तो दीन इलाही धर्म की शुरुआत किसने किया? अकबर ने किया, समझे। उसके बाद और भी मकबरा को देखते हैं, यानी बाबर का मकबरा कहाँ स्थित है? बाबर का मकबरा काबुल में स्थित है। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? तो दिल्ली में स्थित है। कहाँ स्थित है? दिल्ली में। शाहजहां का मकबरा कहाँ स्थित है? आगरा में स्थित है। जहांगीर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो लाहौर में स्थित है। दोस्तों अगर मकबरा से संबंधित अगर कोई भी अगर ये सब जितना भी मकबरा अगर याद अगर आपको नहीं हो रहा है तो इसके लिए मेरे चैनल पे पहले से tricks मौजूद है, आप जाकर के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। दोस्तों बहुत आसान tricks बताया गया है। अकबर का जो सेनापति था जो कौन था? मानसिंह था, समझे दोस्तों। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, अशोक स्तंभ को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? क्वेश्चन आता है कि अशोक स्तंभ को सर्वप्रथम किसने पढ़ा, तो ऑप्शन ए है टी पैंथलर, ऑप्शन बी है जेम्स प्रिंसेप, ऑप्शन सी है सेंट विलियम, ऑप्शन डी है पी के सक्सेना। तो दोस्तों अशोक स्तंभ को सर्वप्रथम जो पढ़ा था वो किसने पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप। किसने पढ़ा? जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था, ऑप्शन बी। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन को देखते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अब देखिए दोस्तों, यानी जेम्स प्रिंसेप ने सर्वप्रथम कब पढ़ा, जो पढ़ने में सफलता पाया? अठारह सौ सैंतीस में। किसने? तो जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप कब पढ़ा? तो अठारह सौ सैंतीस में। और दोस्तों दूसरा है, अशोक के शिलालेख का खोज कब किया गया? सत्रह सौ पचास में किया। कौन किया? तो टी पैंथलर, जिसको प्रोडेंटी पैंथलर कहा जाता है, समझे पूरा नाम पोदेंट्री पैंथलर, समझे। यानी अगर चर्चा अगर पढ़ने की आएगा तब जेम्स प्रिंसेप, खोज करने की आएगा तब टी पैंथलर के द्वारा सत्रह सौ पचास में खोज किया गया था। अब आता है कि अशोक का कौन सा जो अभिलेख है जो सबसे लंबा है, तो कौन सा है? सातवां है। और कलिंग युद्ध का अगर वर्णन किया जाएगा तो अशोक के तेरहवां शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है। क्वेश्चन आता है कि कौन सा शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? तेरहवां में। प्रथम में किया गया पशु बलि की निंदा, समझे। अब प्रथम पृथक शिलालेख में कौची कहा गया है कि सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं, समझे। अब देखिए अशोक का नाम अशोक मिलता है किस में? तो गुर्जरा एवं मौस्की अभिलेख में। कहाँ मिलता है? तो गुर्जरा एवं मौस्की अभिलेख में मिलता है। अशोक का नाम क्या मिलता है? अशोक मिलता है। अब आबरूगढ़ में क्या मिलता है? मगध का राजा बताया गया है अशोक को। तो दोस्तों अब अगला क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। दोस्तों अब पांचवा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यानी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ तैंतालीस में आजाद हिंद फौज का कमान किस देश में संभाली थी? यानी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ तैंतालीस में आजाद हिंद फौज की कमान कहाँ पे संभाली थी? तो ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है बर्मा, ऑप्शन सी है सिंगापुर, ऑप्शन डी है रूस। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, समझे। अब इसका हम लोग व्याख्या को देखते हैं। तो दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ तैंतालीस में आजाद हिंद फौज की कमान कहाँ संभाले? सिंगापुर में संभाले थे। आजाद हिंद फौज का गठन कब हुआ था? तो एक सितंबर उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था। कहाँ, किसने किया था? तो कैप्टन मोहन सिंह ने किया था। किसने किया था? कैप्टन मोहन सिंह ने किया था। कब किया था? तो एक सितंबर उन्नीस सौ बयालीस में।
समझे। सुभाष चंद्र बोस से संबंधित और भी क्वेश्चन को देखिए, यानी अंडमान द्वीप का नाम बदल करके कौची रखे थे? तो शहीद द्वीप रखे थे। और निकोबार द्वीप का नाम बदल करके क्या रखे थे? तो स्वराज द्वीप रखे थे। कौन रखे थे? सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने अंडमान द्वीप का नाम शहीद द्वीप, निकोबार द्वीप का जो नाम रखे थे स्वराज द्वीप रखे थे। सुभाष चंद्र बोस का अगर चर्चा होता है तो इनका जन्म कब हुआ था? तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को हुआ था। कब हुआ? तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे। कहाँ में हुआ? तो कटक में हुआ। कटक कहाँ पड़ता? तो उड़ीसा में, समझे। यानी सुभाष चंद्र बोस का चर्चा अगर जन्म से संबंधित अगर होगा तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे कटक उड़ीसा में। दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि महा महात्मा बुद्ध का परिनिर्वाण कहाँ पे हुआ था? समझे, महात्मा बुद्ध का परिनिर्वाण कहाँ पे हुआ था? तो कहाँ पे हुआ? इसका ऑप्शन देखिए, ए में Lumbini, option B Kushinagar, option C Bodhgaya, option D Kapilvastu. तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो कुशीनगर होगा, समझे, बी होगा। अब देखिए इसका व्याख्या देखिए, यानी गौतम बुद्ध का जो महापरिनिर्वाण हुआ वो कहाँ हुआ? तो कुशीनगर में हुआ था। यानी परिनिर्वाण मतलब क्या होता है? मृत्यु। यानी मृत्यु उनका कहाँ पे हुआ? तो कुशीनगर में हुआ। तो देखिए गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पे हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था, समझे। कुशीनगर और लुम्बिनी में कभी अगर कंफ्यूजन हो जाए तो गोलू को बुलाइएगा, गोलू आपको बता देगा। यानी गौतम बुद्ध लुम्बिनी, यानी गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पे हुआ? लुम्बिनी में हुआ, समझे। अगला देखिए, महात्मा बुद्ध का जन्म किस वृक्ष के नीचे हुआ? क्वेश्चन आता है कि महात्मा बुद्ध का जो जन्म हुआ किस वृक्ष के नीचे? तो साल वृक्ष के नीचे। महात्मा बुद्ध का जन्म साल वृक्ष के नीचे हुआ था, समझे। अगला देखिए, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस वृक्ष के नीचे हुआ? तो पीपल के वृक्ष के नीचे, पीपल के वृक्ष के नीचे हुआ। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ में दिए? तो सारनाथ में दिए थे। सारनाथ के कहाँ है? सारनाथ के ऋषिपत्तनम खास स्थान है, उसके डियर पार्क में दिए थे। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि जो महात्मा बुद्ध थे प्रथम उपदेश कहाँ दिए? तो सारनाथ में दिए। सबसे अधिक उपदेश की अगर चर्चा आ जाएगी तब श्रावस्ती में दिए थे, समझिए। अगला देखिए, यानी महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पे हुआ? तो बोध गया में हुआ। बोध गया में हुआ था, जिसको पहले उरुबेला के नाम से जानते थे। किस नदी के किनारे है? तो निरंजना नदी के तट पे है, समझिए। इसे को इतना जानकारी मिलता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखते हैं यानी सिंधु सभ्यता के विशाल स्नानागार किस स्थल से प्राप्त हुआ है? समझे, यानी सिंधु सब सभ्यता का जो स्थल है वो किस स्थान से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए है हड़प्पा, ऑप्शन बी है लोथल, ऑप्शन सी है कालीबंगा, ऑप्शन डी है मोहनजोदड़ो। क्वेश्चन है कि सिंधु सभ्यता का विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन क्या होगा? तो मोहनजोदड़ो होगा। समझे, यानी विशाल स्नानागार कहाँ से मिला है? तो मोहनजोदड़ो से। अब देखिए इसे संबंधित कुछ तथ्य को देखते हैं। यानी सिंधु सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से मिला? तो मोहनजोदड़ो से मिला। अब देखिए मोहनजोदड़ो का खोज किसने किया? तो रसखाल दास बनर्जी। किसने किया? तो रसखाल दास बनर्जी। मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पे है? तो सिंधु नदी के तट पे। क्वेश्चन किया जाए कि मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पे है? तो सिंधु नदी के तट पे। खोज किसने किया? तो रसखाल दास बनर्जी। अगर क्वेश्चन से संबंधित, अगर मोहनजोदड़ो का खोज, हड़प्पा के खोज, कालीबंगा का खोज, इस तरीके का अगर क्वेश्चन अगर आपको अगर दिक्कत अगर करता है एग्जामिनेशन में, तो हमारे चैनल पे उसके लिए tricks पहले से ऑलरेडी मौजूद है, आप प्लेलिस्ट से जाकर के देख सकते हैं। या मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे है, हड़प्पा किस नदी के किनारे है, ये सब संबंधित अगर क्वेश्चन अगर आपको अगर दिक्कत होता है तो इसका भी tricks हमारे चैनल पे मौजूद है, आप वहां से सहायता लेकर के देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों आगे देखते हैं, यानी मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ अगर पूछा जाए तो मृतकों का क्या होता है? मृतकों का टीला होता है। सिंधु सभ्यता का विशाल अन्ना नगर कहाँ से मिला? तो मोहनजोदड़ो से ही मिला है। क्वेश्चन अगर अन्ना नगर का है फिर भी मोहनजोदड़ो, आसना नगर का है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला, समझिए। अब आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था? यानी जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था? तो देखिए ऑप्शन है ख्वाजा अब्दुल समद, अली सैयद अली तबरीजी, बसावन या मंसूर। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी मंसूर। ऐसे भी याद रख सकते हैं कि मसूर कौन खाएगा? तो पक्षी। मसूर कौन, अगर छत पे अगर रख देते हैं तब मसूर को कौन खाता है? पक्षी खाता है। तो इसे भी याद रख सकते हैं, बाकी कोई नहीं रिलेट हो रहा है। अब इससे संबंधित और क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। यानी अब देखिए जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन? मंसूर हुआ। इसको देख लिए हम लोग। अब अगला देखिए, यानी जहांगीर के काल को किसी का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो चित्रकला का स्वर्ण काल। समझिए, चित्रकला का स्वर्ण काल किसके काल को कहा जाता है? तो जहांगीर के काल को कहा जाता है, समझे।
अब देखिए जहांगीर द्वारा शुरू की गई तुजुक के बाबरी जो आत्मकथा था, इसको पूरा करने का श्रेय किसको जाता है? तो मोतविंद खान को। किसको जाता है? मोतविंद खान को। अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि जहांगीर का जो आत्मकथा था उसका नाम क्या था, तो तुजुक के जहांगीरी। इसको पूरा किसने किया? तो मोतविंद खान ने किया, समझे। अगला देखिए जहांगीर का अगर जन्म का अगर चर्चा आ जाएगा तब तीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर। अगर जन्म का अगर चर्चा आ जाएगा जहांगीर का तब तीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर। तो दोस्तों अब अगला क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को क्या कहते थे? शिवाजी के मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को क्या कहते थे? ऑप्शन ए है पेशवा, ऑप्शन बी है सचिव, ऑप्शन सी है मंत्री, ऑप्शन डी है सामंत। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए पेशवा, यानी शिवाजी के मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को पेशवा कहा जाता था। अब इसे रिलेटेड क्वेश्चन को देखिए, यानी शिवाजी के मंत्री परिषद को हम लोग पढ़ लिए क्या कहा जाता था? पेशवा कहा जाता था। अब देखिए शिवाजी के मंत्री परिषद जो था उसको शिवाजी के मंत्री परिषद को क्या कहा जाता था? तो अष्ट प्रधान कहा जाता था, समझे। शिवाजी के मंत्री परिषद को क्या कहा जाता था? अष्ट प्रधान। और मंत्री परिषद के प्रधानमंत्री को क्या कहा जाता था? पेशवा कहा जाता था, यानी प्रधानमंत्री को पेशवा। अब देखिए शिवाजी के गुरु का नाम क्या था? शिवाजी के गुरु कौन थे? तो दादाजी कोंडदेव। शिवाजी के गुरु कौन थे? तो दादाजी कोंडदेव। अब देखिए शिवाजी के दरबार में मराठी भाषा का प्रयोग किया जाता था। क्वेश्चन किया जाए कि शिवाजी के दरबार में किस भाषा का प्रयोग किया जाता था? तो शिवाजी के दरबार में मराठी भाषा का प्रयोग किया जाता था। अब क्वेश्चन आ जाए कि शिवाजी ने जो राजाभिषेक करवाया था किससे करवाया था? तो देखिए सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी ने रायगढ़ में वाराणसी के प्रसिद्ध विद्वान श्री गंगा भट्ट से करवाया था, समझे। कहाँ में करवाए? तो अपनी राजधानी रायगढ़ में करवाए। और कहाँ किससे करवाए? तो वाराणसी के प्रसिद्ध जो प्रकांड विद्वान थे गंगा भट्ट, उनसे ही करवाए थे, समझे। तो इससे इतना जानकारी आपको मिलता है, इसको स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन को देखते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि बदरुद्दीन तैयबजी कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने? बदरुद्दीन तैयबजी कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने? इससे तो चर्चा पता चल ही जाता है कि कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने थे? बदरुद्दीन तैयबजी बने। अब चर्चा है कि किस वर्ष बने थे, तो ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन अठारह सौ छियासी, अठारह सौ सतासी, अठारह सौ अट्ठासी, अठारह सौ नवासी। तो ये कब बने थे? अठारह सौ सतासी में बने, ऑप्शन बी। तो दोस्तों आप देखिए कांग्रेस के संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को।
देखते हैं, यानी कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन में बने थे। कांग्रेस के अगर क्वेश्चन किया जाए कि किस अधिवेशन में बने, तो तीसरा अधिवेशन कहाँ में हुआ? मद्रास में हुआ, जिसका प्रथम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयबजी बने। कांग्रेस के अगर क्वेश्चन अगर किया जाए कि किस अधिवेशन में प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने, तीसरा अधिवेशन में प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयबजी। अब देखिए आगे, कांग्रेस का जो स्थापना हुआ था कब हुआ? तो अठारह सौ पचासी में हुआ था। किसने किया? तो ए ओ ह्यूम ने किया। किसने किया? ए ओ ह्यूम। कब किया? अठारह पचासी। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता अगर किया जाता है अठारह सौ पचासी में, किसने किया? डब्ल्यू सी बनर्जी, जिसका पूरा नाम होता है उमेश चंद्र बनर्जी, समझे। अब देखिए कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कहाँ में हुआ? कलकत्ता में हुआ, जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की। कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, इसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने। कांग्रेस का चौथा अधिवेशन जो हुआ कहाँ में हुआ? इलाहाबाद में। कब हुआ? अठारह सौ अट्ठासी में। इसका अध्यक्षता कौन किया? जॉर्ज यूले, जो प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। अंग्रेज अध्यक्ष या प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष भी कहा जाता है, समझे। तो दोस्तों ये वीडियो से आपको इतना जानकारी मिलता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए। मैं इस प्रकार का और भी वीडियो आपको लाते रहूँगा। धन्यवाद। जय हिंद।